नमस्कार दोस्तों, मैं हूं RanaPratapRoy, आपका दोस्त। दोस्तों एक बार फिर से स्वागत है आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल पर जिसका नाम है health and beauty tips by Rana Pratap Roy, यानी कि मैं। दोस्तों आज मैं एक ऐसे ऑइंटमेंट के बारे में बताऊंगा जिसका उपयोग बहुत ही पुराने समय से डॉक्टर्स द्वारा किया जाता है, ख़ास तौर से फोड़ा पकाने के लिए। आपके शरीर में कहीं भी फुंसी हुई है, फोड़ा हुआ है, गांठ हो गया है कहीं, तो वहाँ पर डॉक्टर इस दवाई का इस्तेमाल करते हैं। ज़्यादातर लोग ये समझते हैं कि इस दवाई का इस्तेमाल सिर्फ फोड़े को पकाने के लिए किया जाता है, लेकिन ऐसा नहीं है दोस्तों। इसका बहुत ज़्यादा फ़ायदा है। ये किसी भी प्रकार के गांठ के लिए इसका इस्तेमाल कर सकते हैं आप। कहीं भी गांठ हुआ है, वो चोट लगने की वजह से हो या फिर किसी ग्लैंड के फूलने से हो, आप इसके कुछ बार इस्तेमाल करने से आपके गांठ से तुरंत आराम पा सकते हैं। दोस्तों मैं बात कर रहा हूँ सुमैग का। सुमैग एक ऐसा प्रोडक्ट है जिसको सभी जानते हैं और ये हिंद केमिकल्स लिमिटेड का एक प्रोडक्ट है और भारत में कहीं भी पाया जा सकता है। दोस्तों ये दवाई जो है इसका कलर पीले कलर का होता है और जैसे ही कोई डॉक्टर या मेरे पास भी काफ़ी लोग आते हैं जो मुझसे पूछते हैं कि आ, इस दवाई को क्या पकाने के लिए आप लगा रहे हैं क्या, तो मैं बताना चाहता हूँ इसका जो काम है सिर्फ पकाने का नहीं है। पकता कब है, होता क्या है कि जब आपके शरीर पे कहीं कोई फोड़ा हुआ है और उसके अंदर पस हो गया है लेकिन वो फूट नहीं रहा है या ठीक प्रकार से पक नहीं रहा है। दोस्तों होता क्या है कि वो पक तो जाता है लेकिन उसका जो ऊपरी सतह है, जो खाल है, वो मोटा होने की वजह से वो निकल नहीं पाता बाहर, मुंह नहीं बन पाता है। अगर पतला होता है खाल, स्किन पतला होता है वहाँ का, तो आ, वो बहुत जल्दी पक के और फूट के निकल जाता है। लेकिन जब खाल मोटा होता है तो ऐसा नहीं हो पाता है। सुमैग बांधने से उस जगह पर जहाँ पे भी इन्फेक्शन है, फोड़ा है, उस जगह पर अगर सुमैग बांधा जाएगा तो वो बहुत जल्दी उसके खाल को गला देता है, नरम कर देता है और जो खाल के नीचे जो मवाद या पस बन गया है उसको भी और घोल देता है, नरम कर देता है और उसके आसपास का जो मांसपेशी है वहाँ पर अगर कोई सूजन है उसको भी कम कर देता है। दोस्तों इसका बहुत ज़्यादा फ़ायदा है। ये एक दवाई है लेकिन बहुत सारा फ़ायदा करता है। कहीं पे भी अगर आ, चोट लगा है तो चोट वाले जगह पे आप दर्द का ऑइंटमेंट लगा रहे हो, दर्द कम हो जाता है लेकिन सूजन कम नहीं हो रहा है, आप वहाँ पर सुमैक लगा दीजिए, सूजन घट जाएगा। कहीं पे ड्रिप चढ़ाने के बाद में या आईवी फ्लूइड लगाते हैं, उसमें बीगो लगा देते हैं या कोई भी सुई नस में लगाते हैं तो उसमें अगर सूज जाता है तो वहाँ पर सुमैक बहुत ज़्यादा काम करता है। सुमैक को लगाने के बाद में वहाँ पर बांध देने से बहुत जल्दी किसी भी प्रकार का नस में ब्लॉकेज हो या कुछ भी हो तो वो वहाँ पर आ, जो नस फूल जाता है, टाइट हो जाता है स्टोन की तरह, तो वहाँ पर भी आ, सुमैक बहुत ज़्यादा फ़ायदा करता है सुमैक से। या फिर मान लीजिए किसी भी मांसपेशी में आपका कहीं पे भी इंजेक्शन लगता है तो वो अगर पक जाता है या गांठ बन जाता है वहाँ पर, तो सुमैक लगा के उसके ऊपर सिकाई कर दीजिए पट्टी करके, तो आ, वो बहुत जल्दी आ, सही हो जाता है, बैठ जाता है, सूजन वहाँ का कम हो जाता है। कहीं मान लीजिए टाँके लगे हुए वहाँ पर और टाँका पक गया है, ऊपर से सूखा हुआ है लेकिन अंदर पक गया है, सूज गया है, बहुत ज़्यादा दर्द है, उस समय जब बेटाडिन या इस प्रकार का कोई ऑइंटमेंट या लोशन लगाने से कोई फ़ायदा नहीं होता है उससे, और तो उस समय सुमैक लगाने से बहुत जल्दी फ़ायदा होता है, दर्द सूजन आ, कम हो जाता है और वहाँ पर जो टाइटनेस है वो कम हो जाता है। अगर पस है तो पस को निकाल देता है, वरना पस का बनना रोक देता है। तो सुमैक बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। कई बार ऐसा होता है कि जहाँ कहीं पे चोट लगा है और चोट लगने के बाद में घाव हो गया है और ऊपर से सूख गया है लेकिन अंदर घाव रह गया है, तो ऊपरी सतह को गलाने के लिए सुमैक का इस्तेमाल आ, आ, करते हैं और सुमैक लगाने से सुमैक की एक दो पट्टी में ही वो आ, गल जाता है और घाव फ्रेश हो जाता है। उसके बाद में आप कोई भी ट्यूब लगाइए या फिर सुमैक को भी लगा सकते हैं, तो बहुत जल्दी घाव को भर देता है। तो दोस्तों सुमैक बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल है। तो दोस्तों सुमैक बहुत ज़्यादा यूज़फुल है और इसका अप्लाई करने का तरीका क्या है, इसको अप्लाई करने के लिए सबसे पहले आपको क्या करना चाहिए, जो अफेक्टेड एरिया है उसको आप एंटीसेप्टिक से धो लीजिए। धोने के बाद में उसको सुखाइए, पोंछ लीजिए, फिर आप सुमैक को लगाइए। सुमैक की जो डिब्बी होती है उस डिब्बी के अंदर जो दवाई होती है तो वो आ, उसको घोलना पड़ता है, उसको अच्छे से मिक्स करना पड़ता है, उसके बाद ही इस्तेमाल करना पड़ता है। Magnesium sulphate, urea, sulfacetamide sodium और प्रोफ्लाविन या ग्लिसरीन, ये सब चीज़ें मिलकर के सुमैक एक बहुत अच्छा ऑइंटमेंट बन जाता है। इसको आप कुछ ही समय तक लगाने से अगर आपको किसी प्रकार का फ़ायदा नहीं हो रहा है या अगर आपको लगता है कि इससे दर्द और बढ़ गया, सूजन और बढ़ गया है, खुजली होने लगा है, तो उस कंडीशन में आप इसका इस्तेमाल रोक दीजिए।
सुमैग एक बहुत अच्छी दवाई है, इस पे डॉक्टर्स बहुत जल्दी विश्वास करते हैं क्योंकि इसका फ़ायदा ही इतना है। लेकिन आपको जब कभी समझ में नहीं आए कि सुमैग का इसका इस्तेमाल आपके इन्फेक्शन, घाव या फोड़ा कहीं पे भी हो तो उसमें करना चाहिए कि नहीं, अगर आपको किसी प्रकार का शंका हो तो मुझे कमेंट करके बोल सकते हैं, पूछ सकते हैं, या फिर आप अपने विशेषज्ञ डॉक्टर को पूछ सकते हैं कि मुझे सुमैग लगाना चाहिए कि नहीं। और अगर किसी प्रकार का कोई साइड इफ़ेक्ट होता है तो फिर आप इसका इस्तेमाल रोक दीजिए। तो दोस्तों सुमैग के बारे में संक्षेप में जो मैंने जानकारी दिया है वो आपको अच्छी लगी होगी, और ये ज़रा सा भी हेल्पफुल अगर आपको लगा है तो हमारे वीडियो को लाइक कर दीजिए और शेयर कर दीजिए दोस्तों में। और अभी तक हमारे चैनल को subscribe नहीं किया है तो प्लीज़ subscribe कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर लेना और प्लीज़ ऑल पे प्रेस करना ताकि इस प्रकार के वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। तो दोस्तों इसी कामना के साथ कि आप सभी स्वस्थ रहिए, सुरक्षित रहिए। जय हिंद, जय भारत।